Namskar dosto Madhuvan Tech YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों इंस्टाग्राम के ऊपर वॉइस कॉल फीचर आए हुए आज से करीब करीब छः से सात मंथ का टाइम हो चुका है, बट अभी भी काफ़ी सारे ऐसे इंस्टाग्राम यूज़र है जिनके अकाउंट के ऊपर वॉइस कॉल का फीचर नहीं आ रहा। फिलहाल आप लोग देख पा रहे हैं कि ये मेरा चैनल का एक ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज है, इसके ऊपर मुझे भी कहीं पर वॉइस कॉल का फीचर देखने को नहीं मिल रहा। लेकिन आने वाले दो से तीन मिनट के अंदर मैं आपको मेरे इसी वाले अकाउंट के ऊपर voice call feature live proof के साथ इनेबल करके दिखाऊंगा। सो आपके अकाउंट के ऊपर भी वॉइस कॉल या ऑडियो कॉल का फीचर नहीं आ रहा और आप लोग इनेबल करना चाहते हैं तो भाई आपने बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर क्लिक किया है। सो आपका आने वाले दो से तीन मिनट के अंदर वॉइस कॉल फीचर इनेबल हो जाएगा। सो सब कुछ देखने के लिए, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। और साथ ही में चैनल पर नए हो सो दोस्तों सब्सक्राइब कर देना और साथ में ये बेल आइकन होगा इसको प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना ताकि मेरी जब भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो इंस्टाग्राम के ऊपर वॉइस कॉल फीचर इनेबल करने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है वो एक पर्सनल अकाउंट होना चाहिए। अब पर्सनल अकाउंट का मतलब प्राइवेट अकाउंट नहीं है, बट इंस्टाग्राम के ऊपर तीन तरीके के अकाउंट होते हैं, ये आप अच्छी तरह से जानते होंगे। एक होता है पर्सनल अकाउंट, दूसरा होता है बिजनेस अकाउंट और थर्ड होता है प्रोफेशनल अकाउंट। तो इनमें से आपका अकाउंट अगर प्रोफेशनल अकाउंट है या बिजनेस अकाउंट है सो आपके अकाउंट के ऊपर कभी भी वॉइस कॉल फीचर नहीं दिया जाएगा। ओके, इसके लिए आपका अकाउंट पर्सनल अकाउंट होना चाहिए। तो भाई यहाँ पर मेरा तो अकाउंट एक यहाँ पर प्रोफेशनल अकाउंट है, इसी वजह से मेरे अकाउंट के ऊपर मुझे यहाँ पर वॉइस कॉल फीचर नहीं देखने को मिल रहा। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा कि मेरे अकाउंट को एक पर्सनल अकाउंट करना होगा। तो पर्सनल अकाउंट कैसे करोगे, उसके लिए आपको इस थ्री लाइन पे जाना होगा, सेटिंग पे जाना होगा, देन यहाँ पर अकाउंट के अंदर जाना होगा। देन नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर स्विच अकाउंट टाइप का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर टच, यहाँ पर टच कर दीजिए। देन नीचे एक ऑप्शन मिलेगा switch to personal account. So आपका अकाउंट पर्सनल अकाउंट कर दीजिए, तभी आपको वॉइस कॉल फीचर मिलेगा, इसके अलावा नहीं मिलेगा। ओके, प्रोफेशनल अकाउंट या बिजनेस वालों को वॉइस कॉल का फीचर नहीं दिया जाएगा। आप कितना भी वेट कर लो, कुछ भी कर को आ, कर लो, आपको ये फीचर नहीं मिलेगा। सो फिलहाल मैंने जो मेरा अकाउंट है वो एक पर्सनल अकाउंट कर दिया है। अब मैं ले चलता हूँ यहाँ पर मैसेंजर टूल के अंदर, लेकिन अभी भी मेरा यहाँ पर वॉइस कॉल इनेबल नहीं हुआ है। सो उसके लिए मैं मुझे क्या करना होगा कि इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना होगा। सो मैं यहाँ पर इंस्टॉल कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर प्ले स्टोर के ऊपर चला जाता हूँ, देन यहाँ पर इंस्टाग्राम को फिर से इंस्टॉल कर देता हूँ, ठीक है। फिलहाल मेरा जो इंस्टाग्राम है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद मैं आपको सब कुछ लाइव प्रूफ के साथ बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर इंस्टॉलिंग प्रोसेस हो रहा है, तो भाई यहाँ पर जब इंस्टॉल हो जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है, यहाँ पर डाउनलोडिंग ख़त्म भी हो चुका है। सो दोस्तों यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ के साथ देखने को मिल जाएगा कि मेरा अकाउंट है इसके ऊपर वॉइस कॉल फीचर इनेबल हुआ है या नहीं। अभी मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ बता दूंगा। यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया और दोस्तों यहाँ पर मैं आईडी पासवर्ड मुझे नहीं डालना होगा बिकॉज ये मेरा फेसबुक से लिंक है, तो डायरेक्ट यहाँ से मैं इसके साथ ओपन कर सकता हूँ, ठीक है। फिलहाल ये जो है ओपन हो रहा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि अभी जो मेरा अकाउंट है वो एक पर्सनल अकाउंट है और मैंने अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल भी कर लिया है। एक बार मैं यहाँ से रीजन टास्क से हटा देता हूँ ताकि कोई भी बग ना रहे, ठीक है। यहाँ पर फिर से मैं ओपन कर दिया। देन अब गाइज अब मैं ले चलता हूँ आपको मैसेंजर टूल के अंदर। देन आप लोगों को दिखाता हूँ कि आखिर मेरा जो वॉइस कॉल फीचर है वो इनेबल हुआ है या नहीं। ओके, यहाँ पर दोस्तों मैं चला जाता हूँ। देन आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा वॉइस कॉल फीचर इनेबल हो चुका है, ठीक है। लाइव प्रूफ के साथ मैंने आप लोगों को बताया, बिल्कुल वीडियो को स्किप नहीं किया। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि सभी चैट के अंदर मुझे यहाँ पर वॉइस कॉल देखने को मिल रहा है। तो इसका रीज़न यही है कि आपका अकाउंट बिजनेस अकाउंट या प्रोफेशनल अकाउंट नहीं होना चाहिए, एक पर्सनल अकाउंट होना चाहिए, तभी आपको वॉइस कॉल फीचर दिया जाएगा। और अब अगर आप अपने अकाउंट को प्रोफेशनल या बिजनेस के अंदर स्विच कर देते हो, सो दोस्तों मैं आपको बता दूं आपका वॉइस कॉल फीचर चला जाएगा। वॉइस कॉल फीचर आप अगर हमेशा रखना चाहते हैं तो अपने अकाउंट को पर्सनल अकाउंट ही रहने दीजिए, तभी आप ये वॉइस कॉल का फीचर का जो है यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और आपका हर डाउट यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा ये वॉइस कॉल फीचर से रिलेटेड। सो वीडियो पसंद आता है तो लाइक comment शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और आपने ये वीडियो को कंटिन्यू यहाँ तक देखा उसके लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।